बढ़ते अगली खबर की ओर, उत्तराखंड की राजनीति में कांग्रेस पार्टी में दो उत्तराखंड सरकार के दो पूर्व अपर सचिव, सचिवालय और संयुक्त सचिव विधानसभा वी आर टमटा एवं मदन राम ने वरिष्ठ कांग्रेसी नेता ललित आर्य के नेतृत्व में विधिवत सदस्यता ली। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के राष्ट्रीय सचिव व पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने दोनों पूर्व नौकरशाहों को माला पहनाकर कांग्रेस में शामिल करने की घोषणा की तथा दोनों के प्रशासनिक क्षमता का उपयोग कांग्रेस में लेने का आश्वासन दिया। दोनों वरिष्ठ अधिकारियों की छवि ईमानदार अधिकारी की रही है तथा बेहतरीन कार्यकाल के लिए दोनों को जाना जाता है। दोनों प्रशासनिक अधिकारियों ने कहा कि वह ललित आर्य के संघर्ष से काफी प्रभावित थे तथा हरीश रावत की सोच से भी वह विकास परक योजनाओं से भी शुरू से प्रभावित रहे हैं। बी आर टमटा ने कहा कि उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड तक की प्रशासनिक क्षमता के कारण हमें कांग्रेस में जाने का सौभाग्य मिला तथा युवा ऊर्जावान और लगातार जिस तरीके से संवाद रखा, जिस कारण उन्होंने कहा कि हमें लगता है कि जनता की सेवा के लिए कांग्रेस ही उपयुक्त विकल्प है। बढ़ते अगली खबर की ओर, प्रदेश में 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी तैयारी शुरू कर दी है। आम आदमी पार्टी जनता से जुड़े मुद्दे लगातार उठा रही है। इसी के तहत राज्य की बीजेपी सरकार के चार साल पूरे होने पर आम आदमी पार्टी द्वारा काला दिवस मनाते हुए लगातार बढ़ रही महँगाई के खिलाफ सीमांत क्षेत्र खटीमा में पदयात्रा की और जनता को यह बताने की कोशिश की कि कांग्रेस नहीं बल्कि आम आदमी पार्टी की जन सरोकार से जुड़े मुद्दे उठा रही है। आम आदमी पार्टी के जिला संयोजक हरपाल सिंह ने बताया कि आज राज्य सरकार के चार साल पूरा होने पर आज के दिन को काला दिवस के रूप में आम आदमी पार्टी मना रही है। उत्तराखंड में पिछले चार साल से बीजेपी की सरकार है और बीजेपी की सरकार में जनता के लिए कोई भी ऐसा एक कार्य नहीं किया गया कि वह जनता को बता सके। तो बीजेपी सरकार पर हमला किया आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने। बढ़ते अगली खबर को, लक्सर विकास खंड कार्यालय सभागार में आज लक्सर उप जिलाधिकारी शैलेंद्र सिंह नेगी के द्वारा लक्सर विकास खंड में डॉक्टरों की टीम को साथ में लेकर और लक्सर तहसील के सभी जनप्रतिनिधियों को खंड विकास कार्यालय सभागार में उपस्थित होने के लिए आमंत्रित किया गया था। वहीं उप जिलाधिकारी लक्सर ने बताया कि कोविड 19 वैक्सीनेशन का दूसरा दौर शुरू हो गया है, जिसमें सभी 60 साल से ऊपर के बुजुर्गों को वैक्सीन लगनी है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि सभी को वैक्सीनेशन कराना होगा। उप जिलाधिकारी ने कहा है कि कोविड 19 जैसी महामारी पर काबू पाने के लिए वैक्सीनेशन का लगाना अत्यधिक जरूरी है। उन्होंने ये भी कहा कि वैक्सीन मनुष्य की इम्यूनिटी बढ़ाने का काम कर रही है, जिससे मनुष्य पूरी तरह से स्वस्थ रहे।
मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा, इस समय कोविड महामारी से बचने के लिए टीकाकरण का ये दूसरा दौर चल रहा है और अभी वर्तमान में 60 साल से अधिक आयु के उम्र के जितने भी लोग हैं, वयोवृद्ध लोग, उनको टीका लगाया जा रहा है। साथ में जो लोग गंभीर बीमारियों से ग्रसित हैं, वो चाहे किसी भी उम्र के हों, उनको भी टीका लगाया जा रहा है। तो ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को जागरूकता पहुंचे और उनकी एक भी व्यक्ति इससे टीकाकरण से वंचित ना हो, इस सब के लिए आज एक कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस कार्यशाला में तहसील लक्सर के जितने भी हमारी ग्राम पंचायतें हैं, नगर पालिका है, वहाँ के जितने भी निर्वाचित प्रतिनिधि हैं, ग्राम प्रधान हैं, बीडीसी मेंबर हैं, जिला पंचायत सदस्य हैं, सभासद हैं, नगर पालिका के अध्यक्ष हैं, सबको आमंत्रित किया गया और साथ में जो फील्ड वर्कर हैं उनको भी बुलाया गया। हम लोगों ने एक इस कार्यशाला में चर्चा परिचर्चा की और गांव लेवल पर किस तरीके से टीकाकरण।